हजार चार सौ साठ Shikshak Bharti के सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Access Academy पर। दोस्तों, 12460 Shikshak Bharti में जितने भी हमारे चयनित भाई बहन हैं उनको बेसब्री से इंतजार था सुप्रीम कोर्ट की 15 मई सुनवाई के आदेश का। फाइनली आप सभी का इंतजार हो चुका है समाप्त और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 15 मई की सुनवाई का आदेश जारी कर दिया गया है। आदेश में क्या चीजें मेंशन होकर के आई हैं सभी पॉइंट को डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ सचिव बेसिक शिक्षा परिषद की तरफ से स्कूल आवंटन को लेकर के विज्ञप्ति से जुड़ी हुई भी बड़ी अपडेट है, उसको डिस्कस करेंगे। तो आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएँ आगे की latest update पाने के लिए। तो आइए साथियों देखते हैं 12,460 Shikshak Bharti में स्कूल आवंटन की जो परमिशन सुप्रीम कोर्ट से जारी हुई थी 15 मई की सुनवाई के बाद, उसके आदेश में क्या महत्वपूर्ण चीजें निकलकर सामने आ रही हैं आप सभी के स्कूल आवंटन से संबंधित। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी के सामने 12,460 Shikshak Bharti से संबंधित 15 मई सुप्रीम कोर्ट सुनवाई का आदेश है और ये आप सभी लोग देख सकते हैं कि आपका केस 115 नंबर पर सुनवाई के लिए लिस्टेड था और सुना गया था कोर्ट नंबर 9 में। सिविल अपील यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं इकतालीस इकतीस आप 2024। यहाँ पर उमेश चंद्रा एंड अदर्स के नाम से ये सिविल अपील थी और इसमें रिस्पोंडेंट बनाया गया था state of UP and others के नाम से। इसके साथ साथ ये 7 पेज का टोटल आदेश सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जारी किया गया है, जिसमें आप सभी साथियों को बता दें मोस्टली, अ, सारे पेजेस इसमें जो हैं उसमें आईए से पूरी डिटेल दी गई है, सारी कनेक्टेड याचिकाओं के बारे में डिटेल दी गई है और किस पक्ष की तरफ से कौन से अधिवक्ता प्रेजेंट हुए इससे संबंधित डिटेल दिया गया है, उन अधिवक्ताओं के नामों को मेंशन किया गया है। जो भी अधिवक्ता इस मामले से संबंधित थे सुप्रीम कोर्ट में पक्ष रख रहे थे, चाहे जिस भी टीम की तरफ से हो, चाहे जिस भी आईए के माध्यम से हो, सभी के नामों का मेंशन किया गया है। और जनरली ये सभी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के आदेश में ऐसी चीजें देखने को मिलती हैं। तो कुल मिलाकर के ये सारी चीजें डिस्कस ना करते हुए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो 15 मई की सुनवाई का फाइनल आदेश निकलकर सामने आ रहा है उस पर नजर डालते हैं। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं 12,460 Shikshak Bharti मामला सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए लिस्टेड था और 15 मई को फाइनल सुनवाई करते हुए जेके माहेश्वरी सर और संजय करोल सर की बेंच ने स्कूल आवंटन का आदेश जारी कर दिया था और उसके बाद चयनितों की तरफ से लगातार प्रयास किया जा रहा है कि बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से स्कूल आवंटन की विज्ञप्ति जारी की जाए, लेकिन सचिव बेसिक शिक्षा परिषद और पूर्व सचिव श्री प्रताप सिंह बघेल जी की तरफ से आश्वस्त किया गया था कि जैसे ही सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऑफिशियल आर्डर कॉपी हमें रिसीव होती है हम तुरंत जो है आप सभी के स्कूल आवंटन की प्रक्रिया को आगे बढ़ा देंगे और विज्ञप्ति जारी कर दी जाएगी। तो, अ, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऑफिशियल आदेश 15 मई की सुनवाई का जारी हो चुका है। आदेश में क्या चीजें निकलकर सामने आ रही हैं उनको डिस्कस करते हैं। उसके बाद, अ, बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से विज्ञप्ति को लेकर के क्या बड़ी अपडेट है उसको भी डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं upon hearing the counsel the court made the following order, यानी सुप्रीम कोर्ट ने सभी पक्षों को सुनते हुए जो आदेश दिया है वो क्या है। After hearing learned counsel for the parties and on perusal of the statistics which are submitted before us, it reveals that the orders of appointment of 1796 persons and 4060 persons who are in merit have been issued on 30/12/2023 and 7/1/2024 respectively. दोस्तों, आर्डर को बिल्कुल क्लियर समझिए कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने आर्डर में कहा है कि जो सरकार की तरफ से हमारे पास एक प्रपोजल सबमिट किया गया है, जिससे ये जानकारी स्पष्ट होती है कि 1796 लोगों को 30/12/2023 को नियुक्ति पत्र निर्गत किए गए और 4060 लोगों को 7/1/2024 को जो है नियुक्ति पत्र निर्गत किए गए और ये काउंसलिंग में आने वाले वो मेरिट वाले अभ्यर्थी हैं जिनके हाथ में नियुक्ति पत्र निर्गत किए गए हैं और ये जानकारी बेसिक शिक्षा विभाग के प्रपोजल से कोर्ट के सामने जो है रिवील हुई है। आगे यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं कि considering the post vacation academic session, यानी, अ, गर्मियों की छुट्टी के बाद जो, अ, शिक्षण सत्र शुरू हो रहा है उसको ध्यान में रखते हुए which is to commence from fifteenth of June 2024, यानी 15 जून 2024 से जो माना जाता है, we permit these अट्ठावन सौ छप्पन पर्सन्स टू ज्वाइन। कहा गया है कि जो 30 तारीख को नियुक्ति पत्र पाए हैं 30 दिसंबर 2023 को, और जो 7 जनवरी 2024 को नियुक्ति पत्र पाए हैं, कुल मिलाकर के अट्ठावन सौ छप्पन अभ्यर्थी हैं जिनको नियुक्ति पत्र मिल चुका है, जिनका स्कूल अलॉटमेंट रुका है। सुप्रीम कोर्ट उनको स्कूल अलॉटमेंट और ज्वाइन कराने की परमिशन देता है। आगे कहा गया subject to final outcome these appeals, और इसके साथ साथ एक पॉइंट मेंशन किया गया है कि subject to outcome these appeals, यानी भर्ती से संबंधित जो भी अपील्स विचारणीय है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उनका जो फाइनल जजमेंट होगा उसके अधीन ये स्कूल अलॉटमेंट आप सभी का रहेगा। वहीं कहते हैं द, आगे आर्डर में कहा गया है the permission for joining is allowed looking to the public interest observing that their appointment and joining shall be subject to final outcome appeals. यानी जो ऐश्वर्या भाटी मैम ने चीजें मेंशन करी थी कि हमारी शिक्षा व्यवस्था प्रभावित हो रही है, बच्चों की शिक्षा प्रभावित हो रही है, उसको लेकर के हम सभी चाहते हैं कि ये चयनितों को स्कूल अलॉटमेंट कर दिया जाए जिससे शिक्षा व्यवस्था हमारी सुचारू रूप से चलती रहे। तो वहीं कहा गया है कि इन सभी, जो अट्ठावन सौ छप्पन अभ्यर्थी नियुक्ति पत्र वाले हैं, इनको पब्लिक इंटरेस्ट के देखते हुए स्कूल अलॉटमेंट की प्रक्रिया पूरी करने के लिए परमिशन दी जाती है और इनका अपॉइंटमेंट पूरा किया जाना चाहिए। बाकी इन सभी के स्कूल अलॉटमेंट का संपूर्ण प्रोसेस जो है वो सब्जेक्ट टू फाइनल आउटकम रहेगा। अब यहाँ पर सब्जेक्ट टू फाइनल आउटकम को थोड़ा आप सभी को क्लियर कर देते हैं। इस बात को लेकर के कुछ अभ्यर्थी बहुत परेशान है कि sir subject to final outcome रहेगा तो फिर क्या मतलब रहा हम सभी के स्कूल अलॉटमेंट का। दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि 2018 में आप सभी के आधे साथी जो हैं चयनित हो गए थे और नौकरी कर रहे हैं, उनकी भी नियुक्ति प्रक्रिया सब्जेक्ट टू फाइनल आउटकम है और जो भी संबंधित याचिकाएं जो विचारणीय है सुप्रीम कोर्ट में उनके फाइनल आदेश के अकॉर्डिंग उन सभी की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की गई थी। आज चार छह साल हो गए, उनको कोई दिक्कत हुई नौकरी में? नहीं हुई। इसी तरीके से आप सभी का school allotment subject to final outcome कर दिया गया है, तो आप सभी लोगों को इस सब्जेक्ट टू फाइनल आउटकम नहीं देखना है। आप सभी को केवल और केवल अपने स्कूल अलॉटमेंट कराने की तैयारी करनी है। अपनी जो भी डॉक्यूमेंटेशन की प्रक्रिया है वो कंप्लीट कीजिए, स्कूल अलॉटमेंट कराइए और सब्जेक्ट टू फाइनल आउटकम का तात्पर्य अब यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि याचिकाओं को फाइनली निस्तारित करते हुए सुप्रीम कोर्ट पूरी भर्ती को रद्द कर दे, ऐसा दोस्तों नहीं होगा। आप सभी लोग बिल्कुल भी सब्जेक्ट टू आउटकम को लेकर के परेशान ना हो और ऐसा कोई बड़ा decision subject to outcome finally नहीं आने वाला है जिससे आप सभी की नियुक्ति या स्कूल अलॉटमेंट को कोई खतरा हो। तो इस सब्जेक्ट टू आउटकम को लेकर के बिल्कुल भी परेशान ना हो। लोग चीजें तरह तरह से आपको एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन आपको इस पॉइंट से बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप केवल और केवल आप अपना स्कूल अलॉटमेंट कराइए और बाकी जो याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में लगी हैं वो आगे चलती रहेंगी, उनका निस्तारण होगा, जो फाइनल आदेश आएगा वही आदेश फॉलो होगा। लेकिन ऐसा कोई आदेश इसमें आगे भी नहीं आने वाला है कि भर्ती रद्द से संबंधित हो। और उसके बाद अगर आप नौकरी पा जाएंगे, स्कूलों में अध्यापक के रूप में कार्य करने लगेंगे, तो आपके भी कुछ स्पेशल राइट्स हो जाएंगे, तो आप सभी की नौकरी किसी भी बिहाफ पर जाने वाली नहीं है। और सब्जेक्ट टू फाइनल आउटकम को लेकर के बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत आप सभी को नहीं है। और इससे संबंधित जो याचिकाएं हैं वो फाइनली जब निस्तारित होंगी तो उसका डिसीजन कोई बड़े उलटफेर वाला नहीं आने वाला है, क्योंकि इससे फिर हजारों अभ्यर्थियों की जीविका प्रभावित होने लगेगी। तो फिर आप सभी लोग जानते हैं कि फंडामेंटल राइट वायलेंस होने लगेगा और सुप्रीम कोर्ट अपने किसी भी आदेश से फंडामेंटल राइट्स को वायलेंस नहीं करता है। ये चीज आप सभी लोग बेहतर तरीके से जानते हैं। तो कुल मिलाकर के इस सब्जेक्ट टू आउटकम वाले मैटर को आप सभी को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है। वहीं यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं, in view of the order passed above the order dated आठ एक दो हजार चौबीस स्टैंड मॉडिफाइड। ये जो आदेश जिस परिप्रेक्ष्य में जारी किया गया है, उपयुक्त आदेश जो जारी किया गया है वो आप सभी लोग जानते हैं कि 8 जनवरी 2024 को स्टेटस क्यू के मॉडिफाई करते हुए जारी किया गया है। तो दोस्तों कुछ लोग यहाँ पर कह रहे थे कि स्टेटस क्यू नहीं हटा है। दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल स्पष्ट मेंशन है कि स्टेटस क्यू जो 8 जनवरी को लगा था उसको मॉडिफाई किया गया है और मॉडिफाई करने का तात्पर्य ही है कि स्टेटस क्यू हट गया है, तभी चयनितों को स्कूल आवंटन जो है किया जाने का निर्देश सुप्रीम कोर्ट से या परमिशन प्राप्त हुई है। और वहीं आप सभी लोग देख सकते हैं इस भर्ती से संबंधित अन्य मुद्दे जो हैं उनको सुनवाई के लिए रिलिस्ट किया गया है 28 अगस्त 2024 को। तो कुल मिलाकर के सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो 15 मई की सुनवाई हुई थी उसका फाइनल आदेश आ चुका है। अब बेसिक शिक्षा विभाग इसी आदेश को देखते हुए और फॉलो करते हुए आगे बढ़ेगा और उसके लिए अब बहुत जल्द आप सभी लोग सचिव सर से मुलाकात करें, जितने भी अगुवाकार लोग हैं, और जल्द से जल्द ये जो है स्कूल आवंटन के लिए बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से विज्ञप्ति जारी हो। इस आर्डर से संबंधित अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी या क्वेश्चन बचता है आप कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए, हम उसका जवाब आप सभी को अगली वीडियो के माध्यम से या कमेंट में रिप्लाई के माध्यम से डिस्कस कर लेंगे। दोस्तों वहीं अब बात कर लेते हैं कि भर्ती में रिक्त पदों को लेकर के क्या महत्वपूर्ण जानकारी है। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, भर्ती में जो रिक्त पद बचे हैं उन रिक्त पदों को डिसाइड करने के लिए ही सुप्रीम कोर्ट ने 28 अगस्त को मैटर लिस्टेड किया है सुनवाई के लिए, और उस पर सुनवाई करते हुए उनके लिए भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से डायरेक्शन मिलने के बाद भर्ती प्रक्रिया बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश की तरफ से आगे बढ़ाई जाएगी। वहीं अब दोस्तों बात कर लेते हैं सचिव सर की तरफ से स्कूल आवंटन की विज्ञप्ति को लेकर के क्या बड़ी अपडेट है। दोस्तों कल जब बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों से मुलाकात कर स्कूल आवंटन को लेकर के विज्ञप्ति जारी करने संबंधी प्रयास किया गया था, तो अधिकारियों की तरफ से खासकर पूर्व सचिव प्रताप सिंह बघेल जी की तरफ से आश्वासन मिला था कि जैसे ही ऑफिशियल कॉपी आदेश की हमें मिलती है सुप्रीम कोर्ट से, हम तुरंत स्कूल आवंटन की विज्ञप्ति जो है वो जारी कर देंगे। दोस्तों 12,460 शिक्षक भर्ती में चयनित सभी साथी जिनके हाथ में नियुक्ति पत्र है, अपने स्कूल अलॉटमेंट की तैयारी कंप्लीट कर लें, अपना बैग पैक कर लें जिस जिले में आपने काउंसलिंग कराई, जहां से आपको नियुक्ति पत्र मिला है। और आज देर शाम तक बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश की तरफ से जो है स्कूल आवंटन को लेकर के विज्ञप्ति देखने को मिल सकती है। फाइनली अगर आज दोस्तों विज्ञप्ति नहीं किसी कारणवश जारी हो सकती है तो आप सभी को बता दें कल 18 मई को हर हाल में बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में चयनित साथियों की स्कूल आवंटन की विज्ञप्ति बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से रिलीज कर दी जाएगी। हम सभी लोग इसके लिए प्रयासरत हैं और प्रयास में लगे हुए हैं। आज बेसिक शिक्षा परिषद सचिव लखनऊ आते ही तुरंत उनसे मुलाकात की जाएगी, आदेश की कॉपी रिसीव कराई जाएगी और स्कूल आवंटन के लिए बेसिक शिक्षा विभाग की ऑफिशियल विज्ञप्ति जारी कराने को लेकर के प्रयास किया जाएगा। सभी चयनित साथियों को स्कूल आवंटन की एक बार फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं और हार्दिक बधाइयां। उम्मीद करते हैं कि मई में ही आप सभी की स्कूल आवंटन प्रक्रिया कंप्लीट कर ली जाएगी। बाकी आगे आप सभी लोग जुलाई में अध्यापक के रूप में अपने अपने विद्यालयों में पहुंचेंगे। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी कोर्ट आर्डर को लेकर के जो हमने वीडियो में डिस्कस की, उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों की समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे भी आप सभी को बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।